ये एक बार फिर हमारा ड्रोन लेकर निकला है जिसमें आंकड़े देखिए अब काफी देर से लगभग एक से ही दिख रहे हैं, जहां BJP चौंतीस, आजसू सात पर आगे, JMM प्लस तैंतीस, जेवीएम चार और अन्य तीन पर। कमल नारायण जी, तैंतीस मान लीजिए कि JMM प्लस का यह आंकड़ा लगभग यही रहता है, जो कि आपके लिए पिछले चुनाव से तो बेहतर हम प्रदर्शन मानेंगे, लगभग आठ सीटों का इजाफा है, लेकिन ये तैंतीस के आगे आप बाकियों में से किसको जुड़ता देख सकते हैं? क्या आपको लगता है कि जरूरत पड़ने पर आजसू, जेवीएम कौन आपके साथ आएगा? अगर आप तैंतीस के आंकड़े के आसपास, अगर मान लीजिए चौंतीस पैंतीस भी हम समझ लें, तो वो जो आखिरी लैप होता है उसमें कौन सी पार्टी आपका साथ दे सकती है?
श्वेता जी, ऐसा है कि ये चुनाव जो हुआ है झारखंड में इस बार इस बार इसमें पार्टियां गौण रही हैं और ये व्यक्ति पर चुनाव हुआ है। ये चुनाव हेमंत सोरेन वर्सेस रघुवर दास के व्यक्तित्व पर लड़ा गया चुनाव। और मेरा ये निश्चित मानना है कि झारखंड में इस बार सरकार महागठबंधन की ही बनेगी, हेमंत सोरेन ही मुख्यमंत्री होंगे। और दूसरी बात यह है कि भाजपा की सरकार ने, इसके नेताओं ने, मुख्यमंत्री ने झारखंड की जनता के साथ साथ अपने लोगों को भी छला है, चाहे वो आजसू हो, चाहे वो LJP हो, चाहे वो जदयू हो। बिल्कुल इतना एरोगेंट, इतना घमंडी और तानाशाह मुख्यमंत्री और नेता हमने आज तक अपने पॉलिटिकल लाइफ में नहीं देखा। इसलिए हम बिल्कुल आश्वस्त हैं कि झारखंड में इस बार महागठबंधन की सरकार बनेगी।
लेकिन
BJP विरोधी जितनी भी पार्टियां हैं वो एक मंच पर आकर अपनी सरकार बनाएंगी और झारखंड में इस बार झारखंडियों की सरकार बनेगी, ये मेरा मानना।
मतलब आप कह रहे हैं कि एक गैर आदिवासी मुख्यमंत्री को नकारा जाएगा,
नहीं, गैर आदिवासी नहीं, गैर झारखंडी। हम
पर वो गैर झारखंडी कैसे हो गए?
गैर आदिवासी की बात नहीं करते। झारखंड के आदिवासी मूलवासी, यहाँ पर कोई जातीयता नहीं है, कोई तफरका नहीं है। इन लोगों ने आकर तफरका शुरू किया है और जो झारखंड के नहीं हैं, झारखंड के बाहर के हैं, वो झारखंडियों का दर्द क्या समझेंगे। झारखंड बिल्कुल विनाश के रास्ते पर जा रहा है और इस बार तय है कि भाजपा की सरकार तो यहाँ नहीं बनेगी,
लेकिन अगर यही यही रुझान नतीजे में तब्दील हो जाते हैं तब तो कमल नारायण जी आपकी बातें धरी की धरी रह जाएंगी।
ये मेरा नहीं नहीं। अगर यही रुझान भी रहते हैं, मैं मान लेता हूँ, उसके बाद भी जो लाइक माइंडेड पार्टियां हैं जिनको भाजपा ने धोखा दिया है, जो झारखंड की जमीन के लोग हैं, वो लोग एक मंच पर आएंगे, सरकार बनेगी, झारखंडियों की सरकार बनेगी, निश्चित बनेगी।
ठीक। मृत्युंजय तिवारी आरजेडी से हमारे साथ आ गए हैं, स्वागत है तिवारी जी आपका। कहां पेच फंस गया?
कहीं पेच नहीं फंसा है, आगे आगे देखिए रोहित जी होता है क्या। अभी तो ठीक लग रहा है, हम लोगों को पूरा उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी को वहाँ सरकार बनाने में सफलता नहीं मिलेगी।
लेकिन देखिए ना, जो बाकी पार्टियां हैं मृत्युंजय जी, वो तो लग रहा है कि BJP के पास ज्यादा जाना प्रिफर करेंगी इसके महागठबंधन के बनिस्पत, क्योंकि आजसू है और जेवीएम है जो किंग मेकर की भूमिका में है।
देखिए देखिए आखिर वो क्यों जाएगी? पहले तो वो BJP के समर्थन में ही थी, इसके बाद वो अलग हुई। इसका मतलब है कि BJP का जो अहंकार था, जो तानाशाही रवैया था, उसी से त्रस्त होकर के वो अलग हुए थे, अलग चुनाव लड़े थे और फिर वो BJP के साथ चले जाएंगे।
लेकिन एक इमोशनल कार्ड भी खेल दिया था ना, Sudesh Mahto के खिलाफ उतारा नहीं कैंडिडेट।
नहीं, वो ठीक है, उतारा नहीं, लेकिन Sudesh Mahto जी तो BJP के खिलाफ ही प्रचार कर रहे थे और उन्होंने स्पष्ट हर चुनावी सभा में उन्होंने स्पष्ट कहा है कि यहाँ BJP की सरकार के खिलाफ उन्होंने बयान दिया। राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने बार बार कहा था कि Sudesh Mahto जी हम लोगों के साथ होंगे, लेकिन उन्होंने इस बात को भी नकार दिया था। इसलिए हमें नहीं लगता है श्री बाबूल।
और देखिए, आपसे बात करते करते में जो इलेक्शन ब्रेकिंग हमारे सामने आई है उसमें रुझानों में JMM प्लस ने एक बार फिर बढ़त बना ली है। चौंतीस सीटों पर JMM प्लस इस समय पहुंच गया है। इक्कीस JMM के, कांग्रेस के ग्यारह, आरजेडी की दो सीटें इस समय जिस पर वो आगे चल रहे हैं, यानी चौंतीस पर आगे JMM प्लस, BJP तैंतीस सीटों पर आगे हो गई है। जैसे जैसे आगे ये रुझान बढ़ेंगे इसी तरह की टक्कर अब देखना है, क्योंकि ऐसी कई सीटें होंगी जिस पर बहुत बारीक मुकाबला चल रहा होगा। लेकिन इसमें BJP तैंतीस, आजसू सात, जेवीएम चार, अन्य तीन, JMM प्लस और BJP के बीच जो ये एक पल में तोला पल में माशा, एक सीट इधर एक सीट उधर जा रही है, उसे देखकर अभी इतना समझ लीजिए कि लगभग एक घंटे तक तो आप स्पष्ट तौर पर, और अगर आंकड़े ऐसे ही रहे तब तो आप बारह बजे तक इंतजार कीजिए, क्योंकि उस समय तक कुछ भी हो सकता है। अगर लंबा फासला हो तो तस्वीर अलग हो सकती है।
JMM प्लस पैंतीस पर आ गया, BJP बत्तीस पर आ गई, आजसू सात, जेवीएम चार और अन्य तीन पर, यानी कि एक बार फिर JMM और सहयोगियों को बढ़त इस समय दिखने लगी है।
श्वेता जी,
कमल जी कुछ कहना चाह रहे हैं,
पैंतीस हो गए जी।
हाँ एक मिनट सर, रोहित जी,
कह लीजिए कमल जी, आप बोलिए बोलिए।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आजसू पार्टी जो है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा की स्टूडेंट विंग रही है और हमारे ही लड़के हैं वो। ठीक है, गलती से भटक कर सांप्रदायिक पार्टी के साथ ही लोग रहे, लेकिन ये इस चुनाव में ये स्पष्ट है कि अगर आजसू झारखंड की जनता का की भलाई चाहती है तो वो गठबंधन के साथ आएगी सरकार बनाने में, और अगर शोषण चाहती है तो निश्चित रूप से वो भाजपा के साथ जाएगी। BJP ने इस राज्य का शोषण किया है, झूठ बोलकर जुमलेबाजी करके इस राज्य के लोग, लोगों को बहकाया है। और आप तय मानिए कि इस बार सरकार जो है वो गठबंधन की बनेगी और तमाम जो झारखंड नामधारी पार्टियां हैं वो एक मंच पर आएंगी, ये मेरा विश्वास है, यही कहना। और बात हो रही थी कि आजसू ने मुख्यमंत्री के खिलाफ कैंडिडेट नहीं दिया, तो आजसू ने तो हेमंत सोरेन के खिलाफ भी कैंडिडेट नहीं दिया, तो कहीं ना कहीं तो रास्ता तो बनता है रोहित जी।
हम्म।
धन्यवाद।